भगवान का अवतरण क्यों होता है? अवतरण मीनिंग क्या है? ये संस्कृत का कौन सा शब्द आ गया हमारे सामने? अवतरण। भगवान अवतरण लेते हैं। अवतरण बोलते हैं ऊपर से नीचे उतरने को। एक शब्द है संस्कृत में जो आपने पढ़ा भी होगा बचपन में, अवतरणिका, सीढ़ी है ना, अवतरणिका। अवतरणिका, अवतरण, अवतार, ये एक ही फैमिली के शब्द हैं। तो जब जो नीचे उतरने वाली व्यवस्था उसको अवतरण बोलते हैं। जब ऊपर से नीचे उतरा जाता है तो उसको अवतरण बोलते हैं। तो भगवान नीचे आते हैं। भक्त को कहां जाना है? ऊपर जाना है। भक्त सशरीर ऊपर नहीं जा सकता, तो भक्त भक्त क्या करता है? अपनी आध्यात्मिक चेतना को इतना बढ़ा देता है कि वो ऊपर उठ जाता है, वो भीड़ से हट जाता है। क्यों हट जाता है? क्योंकि उसको क्वालिटी मिल गई, उसको वो मिल गया जिसकी कल्पना कभी नहीं की थी उसने। फिर उसका ऑरा, उसकी उसकी सोच, उसका दायरा, उसकी स्थितियां बदल जाती हैं। कुछ लोगों के जीवन में वो नहीं रहता और कुछ नए जीवन में वो आगे बढ़ जाता है। लेकिन कल्पना कीजिए, पूरी जिंदगी जिस राम, जिस कृष्ण, जिस भगवान की बात हम करते रहते हैं, इस जीवन में अगर उसको पाने का मौका मिल जाए और पाने के लिए हम तत्पर हो जाएं तो बुराई क्या है? भगवान श्री राम किसी की बात नहीं माने, भगवान श्री राम की बात, भगवान श्री राम शबरी से कह रहे हैं मुझे पाने के ये नौ साधन हैं, मतलब नौ सीढ़ी की एक सीढ़ी है, बस उस पर चढ़ना है। भगवान कह रहे हैं, ये ना मैं कह रहा हूं ना कोई और कह रहा है, भगवान कह रहे हैं शबरी से। अच्छा क्यों कह रहे हैं? शबरी को तो भगवान मिल गए थे ना, शबरी को तो भगवान मिल गए थे, लेकिन शबरी को बताने का तात्पर्य क्या है? क्या कह रहे हैं भगवान? प्रथम भगति संतन कर संगा, और दूजी रति मम कथा प्रसंगा। पहला जो काम है वो संतों का संग है। अब चूंकि आप लोग मेरे पास जितने लोग बैठे हैं उसमें से एक ही फैमिली है जिसको जिसके साथ मैं अभी तक फैमिलियर था, अब आप लोगों के साथ पहली बार बैठ रहा हूं, तो मुझे नहीं मालूम आपका टेस्ट क्या है, तो मैं सारे टेस्टों की बात करूंगा। प्रथम भक्ति संतन कर संगा, दूज रति मम कथा प्रसंगा। पहली भक्ति, अगर आपको ईश्वर तक की यात्रा करनी है, परमात्मा को जानना है, तो आपको संत संग करना पड़ेगा, क्योंकि वो उसके करीब है, वो उनके नियरर है। आपको अगर मान लीजिए क्या कहते हैं ड्राई फ्रूट्स बेचने का काम करना है तो आपको ऐसे व्यक्ति की तलाश करनी पड़ेगी जिसको ड्राई फ्रूट्स बेचने का तजुर्बा होगा। मैं तो जब मैनेजमेंट की क्लास में जाता हूं तो यही नवदा भक्ति उन स्टूडेंट्स को, उन एमबीएस को, उनको भी मैं यही बताता हूं कि साहब these are the steps, just follow. यही तो स्टेप है। अब तुम कैसे भी ले लो, तुम्हें राम चाहिए तो तुम्हें संत की जरूरत है, तुम्हें डॉक्टर बनना है तो तुम्हें डॉक्टर पेशे के लोगों की एसोसिएशन ना, खेल तो एसोसिएशन का है। तो अगर तुम्हें वास्तव में परमात्मा को पाना है तो आपके जीवन में कोई एक संत, कोई एक बुद्ध पुरुष, कोई एक सदगुरु जो आपको उस यात्रा का मार्ग बता पाए। ऐसे नहीं ऐसे, सिर्फ इतना करना है। वरना बगीचे में तमाम सारे तमाम सारे पौधे उग रहे हैं, सब में फूल आ रहे हैं, सब में डगाल निकल रही है, सब में फैलावा हो रहा है, लेकिन बागीचे की सुंदरता वही है जब कोई माली उनको तराशता है। जब तक जीवन में आपको कोई तराशने वाला नहीं होगा, कोई काट छांट करने वाला नहीं होगा, कोई आपको पॉलिश करने वाला नहीं होगा, तब तक आप चमक नहीं सकते। You have to, मतलब आपको चाहिए ही चाहिए कोई ऐसा व्यक्ति। आप बचपन में स्कूल में जाते तब भी वहां टीचर पढ़ाते हैं ना, वही टीचर आपको मेहनत करके अगली क्लास तक ले जाता है, फिर अगली क्लास, फिर अगली क्लास, फिर अगली क्लास, फिर आप स्कूल के बाद कॉलेज कॉलेज फिर जो जो भी आप पढ़ते हो, जो जो भी आप करते हो, लेकिन सारी चीजों के पीछे भी कोई एक गुरु काम कर रहा होता है। और आप अगर बहुत गहराई से देखें तो आपके आसपास हर व्यक्ति काम कर रहा है आपके लिए और आप किसी के लिए। कोई आपसे सीख रहा है और आप किसी से सीख रहे हो। ये पूरी पूरी जिंदगी का निचोड़ है। आप आपको एक चीज और बड़ी जानकर आश्चर्य होगा, बहुत सारे लोग भक्ति तो कर रहे हैं, तीर्थ तो कर रहे हैं, पूजा तो कर रहे हैं, लेकिन दुखों से भरे हुए हैं। भाई जब तुम भगवान के पास दो दो घंटे बैठ रहे हो फिर जीवन में दुख क्यों है? समझिएगा, भगवान के पास दो दो घंटे बैठ के पूजा कर रहे हो फिर जीवन में दुख क्यों है? क्योंकि जीवन में कोई संत नहीं है, कोई spritual पावर नहीं है जो उस मर्म को आपको बता पाए। और जब तक वो नहीं होगा तब तक जीवन में कुछ हो ही नहीं सकता। आप इतने सारे, आप देखिए, आप अब तो गूगल का जमाना है, सारी चीजें ऑन ऑन अवेलेबल है, सब कुछ है, लेकिन सब कुछ अवेलेबल होने के बावजूद भी मंत्र तो वही है जो सतयुग में थे, द्वापर में, त्रेता में, और ये आज भी वही है। लेकिन वो मंत्र लिखे हुए हैं, आप आप उनको वो काम क्यों नहीं करते आपके लिए? क्योंकि कोई सिद्ध करके आपके कान में फूंक देगा तब वो काम करेगा ना। आप ट्यूशन जाते हैं, फॉर्मूलाज हैं, उन फॉर्मूलाज को सिद्ध करना टीचर सिखाता है, ये ऐसे इसको सिद्ध किया जाएगा, ये ऐसे करेगा।
उस टीचर ने आपको यह तक सिखाया था बचपन में, माना, अगर हिंदी वाले पढ़े हो, माना इसकी पावर ये, लेट लेट इसकी पावर ये, इसकी पावर ये, तो इतना माना, मान लिया, टीचर ने बोल लिया तो मान लिया, और मान लिया तो बढ़ गए। हालांकि मैंने तो अपने जीवन में जब पढ़ा था तो ठीक था, मगर अभी तो वो कॉस साइन थीटा वो कुछ समझ में ही नहीं आते, कहां खो गए वो। लेकिन वो जो लोग उस फील्ड में हैं वो उनके लिए वो काम कर रहे हैं। तो बात वही, आपके जीवन में कोई सदगुरु तो हो। और असली बात यह है कि आपका सदगुरु ही आपके जीवन में प्रेम भर सकता है। क्योंकि दो तरीके के गुरु होते हैं। एक गुरु आपको पेट कैसे भरना है, मकान कैसे बनाना है, नौकरी कैसी करनी है, बिजनेस कैसी करनी है, ये बताएगा। और एक गुरु आपको बताएगा कि आध्यात्मिक चेतना को मजबूत कैसे करना है, इसी शरीर से उसको कैसे पा सकते हो। क्योंकि हजारों लाखों लोगों ने पाया है, ये कोई नई बात नहीं है। आप आके देखिए वहां कई, मैं आपको छोटे छोटे बच्चे बता दूंगा, यंग यंग लोग बताऊंगा, पुरुष लड़कियां, इस तरह, मतलब उनको देखकर आप आप खड़े नहीं हो सकते उनके सामने, आपको खुद इतना एजिटेशन होगा, वो इतने आगे चले गए स्पिरिचुअलिटी में। और अगर आप उनकी डिग्रियां देखेंगे तो शायद ऐसी डिग्रियों की कल्पना कभी आपने की थी जो आप नहीं छू पाए। उनके पास वो डिग्रियां थी, वो उसके भी आगे निकल गए, वो डिग्रियां छोड़ छोड़ के, बड़े बड़े पैकेजेस छोड़ छोड़ के, क्योंकि उनको समय के पहले सही वक्त पे पता पड़ गया कि लाइफ क्या है। मैं छोड़ने की बात नहीं करता, गृहस्थ जरूरी है, भगवान तो खुद गीता में कह रहे हैं उद्योग करो लेकिन धर्म करो। तो आप और हम जिस व्यवस्था में हैं उस व्यवस्था को समझना बहुत जरूरी है, ईश्वरीय सत्ता को समझना बहुत जरूरी है। हम भगवान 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 करते तो हैं, लेकिन भगवान को अंदर से कितना याद करते हैं। अगर हम बिलीव करते हैं कि there is a God, भगवान है और हम भगवान की संतान है, तो कभी भगवान का नाम लेकर, भगवान का चिंतन करके आंखों में आंसू आए क्या? जब हमारा कोई बहुत प्रिय हमसे चार दिन बिछड़ जाए, उसकी याद आती है तो आंखों में आंसू आ जाते हैं। आपने और हमने विचार किया, हम कितने कितने जन्मों से भटके पड़े हैं, न जाने कितने जन्मों से छूट गए, उससे मुलाकात नहीं हुई, न जाने कितने जन्म गुजर गए। और बार बार हमारी कामना इतनी प्रबल होती जाती है कि उन कामनाओं की वजह से अभी तक हम वापस शरीर ले रहे हैं। ये शरीर का जन्म क्यों होता है? कामना से।
और अब तो ये साइंस, जो आज का साइंस है, वो भी कहता है नहीं साहब, सारी चीजें जो लिखी हैं बिल्कुल सही है। आपकी कोई चीज, कोई कामना छूटेगी तो आपको नया शरीर मिलेगा ही मिलेगा। और जिस दिन आप रिक्त कामना, कामना रिक्त हो जाएंगे, आपका शरीर फिर दोबारा पैदा नहीं होगा। ये कामना शरीर है हमारा, हमारी, हम कुछ छोड़ गए, कुछ कर गए, कुछ तो शरीर वापस मिलता रहेगा। आपको और हमको ये विचार करना है कि हम आए किस लिए हैं और करना क्या है। ये जो कर रहे हैं तो शरीर के धर्म है, ये तो शरीर के हिसाब से चलते रहेंगे, चलने दीजिए, मगर इसमें इन्वॉल्व नहीं होना है। ये शरीर तो just like a motor car है। मोटर कार जिंदगी है कि उसमें बैठने वाले की जिंदगी है? मोटर कार की अपनी लाइफ है या उसमें बैठने वाले की है, ड्राइव करने वाले की है? ना जाने कितने शरीर आत्मा छोड़ चुकी है, ना जाने कितने शरीर आत्मा छोड़ देगी। आपकी और हमारी यात्रा आज की नहीं है, बहुत पुरानी यात्रा है, बहुत पुरानी यात्रा है। लेकिन थोड़ा सा विचार ये कर लीजिए कि इस यात्रा का एंड कब करवा रहे हो। कभी तो आपको रुकना पड़ेगा, कभी तो थक जाओगे ना। कब थकोगे? जब तुम ज्ञानी हो जाओगे, तब तुम्हें लगेगा नहीं अब कुछ नहीं चाहिए, सब कुछ तो है तुम्हारे पास। इतनी बड़ी दौड़ तुमने दौड़ ली, मेरा एक मकान हो, मेरा बिजनेस हो, मेरी नौकरी हो, सब तो है तुम्हारे पास। इसी को तो तुम सुख समझते थे ना। आपकी जो डेफिनेशन थी सुख की वो यही थी मेरे ख्याल से। अपने अपने गांव, अपने अपने शहरों को छोड़कर तुम आगे बढ़े, बड़े शहरों की ओर बढ़े, बड़ी हायर एजुकेशंस की ओर बढ़े, सब की ओर बढ़े। किसके लिए बढ़े? सुख की तलाश में बढ़े थे ना। तो सुख की दौड़ में दौड़ते दौड़ते आज तुम्हारी सुख की जो इतनी सी डिमांड थी जिसको लेकर तुम निकले थे, वो डिमांड इतनी बड़ी हो गई। तुम्हारे पास आज सब है, सब है, लेकिन वो सुकून, वो जीवन की वो यात्रा जो होनी चाहिए वो नहीं है।